नमस्कार दोस्तों, आज जो मैं कहानी आपके सामने लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ उसका शीर्षक है तालाब वाला राक्षस। एक बार की बात है, जंगल में एक तालाब था और जंगल के हर जानवर का ये मानना था कि इस तालाब में कोई राक्षस रहता है जो शाम के बाद तालाब का पानी पीने आता है। राक्षस उसको छोड़ता नहीं है, राक्षस उसको खा जाता है, इसलिए शाम को वहां का पानी नहीं पीना चाहिए। इसलिए डर के मारे कोई भी शाम के बाद उस जंगल के आसपास नहीं जाता था। एक दिन एक खरगोश जो उस जंगल में नया नया आया था, लोग उसे वो बात बताना भूल गए। शाम को वो तालाब के किनारे पहुंच गया। उस खरगोश को तालाब के किनारे आता देख उसमें रहने वाला मगरमच्छ बड़ा खुश हुआ, लेकिन खरगोश की तेज निगाहों ने उस मगरमच्छ को देख लिया और वो बड़ी तेजी से जंगल की तरफ भाग गया। जंगल के जानवरों ने उसे भागता देख उसे भागने का कारण पूछा। तब खरगोश ने उन्हें बताया कि तालाब का पानी पीने गया था, मगर मेरी तरफ मगरमच्छ तेजी से आता हुआ दिखाई दिया तो मैं वहां से भाग आया। तब जानवरों ने उस खरगोश से कहा कि इसमें एक राक्षस रहता है और शाम को तालाब की तरफ जाने वालों को वो खा जाता है। अगर ऐसा है तो मगरमच्छ उस तालाब में क्या कर रहा है जिसको पहले हमने कभी नहीं देखा? कहीं ये मगरमच्छ ही तो सबको नहीं खा जाता है। अगले दिन सभी जानवर उस खरगोश को साथ लेकर तालाब की ओर गए। मगरमच्छ पानी में छुपा बैठा था, लेकिन उसकी पीठ पानी में फिर भी दिखाई दे रही थी। अब खरगोश समझ गया कि ये मगरमच्छ ही है जो दूसरे जानवरों को बेवकूफ बना रहा था और पत्थर की तरह छिपा बैठा है। उस खरगोश ने दिमाग लगाया और खरगोश ने जोर से बोला, ये तो पत्थर है, लेकिन हम तभी मानेंगे जब ये बताएगा। इतना सुनकर मगरमच्छ बोला, हाँ मैं पत्थर हूँ। ये बात सुनकर सब जानवर को लग गया कि ये मगरमच्छ ही है जो जानवरों को खाता था। खरगोश ने तुरंत मगरमच्छ से कहा कि मगरमच्छ, तुम जानते हो कि पत्थर बोल नहीं सकते। उसके बाद जंगल के सभी जानवरों ने उस मगरमच्छ को उस तालाब से भगा दिया और खुशी खुशी अपना जीवन यापन करने लगे। इस कहानी को कहने का मेरा लब्बोलुबाब यही है कि हर समस्या का समाधान होता है और बिना घबराए अगर आप किसी मुसीबत का सामना करते हैं तो उससे छुटकारा पाया जा सकता है। आशा है आपको इस कहानी से ये सीख मिल गई होगी। अपना बहुत ध्यान रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।